उत्तर प्रदेश के रामपुर में कानून व्यवस्था कैसी है, किस तरह से पुलिस गौ तस्करों पर, नशीला पदार्थ विक्रेताओं पर, या फिर NRC का मामला हो या फिर CAA का मामला हो, पुलिस ने किस तरह से अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई की है और अपराधियों के खिलाफ पुलिस ने किस तरह का मिशन चला रखा है, ये सब कुछ जानने के लिए आज हमारी संवाददाता शीतल ठाकुर रामपुर एसपी के पास पहुंची और उन्होंने एसपी रामपुर से बात की है। तो रामपुर एसपी शगुन गौतम से हमारी संवाददाता शीतल ठाकुर ने क्या बात की है और एसपी रामपुर ने क्या बताया है, चलते हैं शीतल ठाकुर की इस रिपोर्ट पर।
NRC CAA को लेकर रामपुर में जो दंगा हुआ था उसको मद्देनजर रखते हुए आज रुहेलखंड समाचार की टीम एसपी महोदय के पास पहुंची है, जहां उनसे जानकारी लेंगे कि इस NRC CAA दंगे में जो हुआ था उसमें कितने लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल हुई है और कितने लोग अब तक जेल जा चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एसपी शगुन गौतम जी, इनसे बातचीत करते हुए जानते हैं कि कितने लोग अब तक जेल जा चुके हैं। जी सर, NRC CAA पे जो दंगा हुआ था उसमें कितने लोगों के खिलाफ चार्जशीट लगी है और कितने लोग जेल जा चुके हैं?
देखिए, उसमें हमारे एक सौ चौहत्तर लोग हैं जिनके खिलाफ हमने कार्रवाई करी है, जो अरेस्ट हुए हैं, क्योंकि दो मुकदमे हैं, दोनों में लोग कॉमन भी हैं। तो एक सौ चौहत्तर में से हमने एक सौ पचपन के खिलाफ चार्जशीट दायर कर दी है और जो बचे हुए हैं उनके खिलाफ अभी जल्दी ही चार्जशीट दाखिल होगी। और जो एक सौ पचपन लोग हैं जिनके खिलाफ चार्जशीट हुई है उसमें से हमने सिक्सटी एट, अड़सठ लोगों पे गुंडा एक्ट बना दिया है। तो शेष जितने अभियुक्त अभी बचे हैं जो चार्जशीटेड है उन पर भी गुंडा एक्ट की कार्रवाई जल्द कराई जाएगी।
सर, जैसे कि रामपुर में अपराध बढ़ते जा रहे हैं, उस पर पुलिस भी लगाम लगा रही है, इस पर क्या कहना है?
नहीं, अपराध तो 2020 से बहुत कम हुआ है, कई परसेंटेज पॉइंट कम हुआ है और 2019 से भी बहुत कम है, तो अपराध तो नहीं बढ़ रहा है। फिर भी जितना अपराध हो रहा है उस पर हम प्रभावी कार्रवाई कर रहे हैं, प्रिवेंटिव एक्शन भी ले रहे हैं और जब अपराध हो रहा है उसके बाद उसमें डिटेक्शन जल्दी पकड़ के लोगों को जेल भेज के उन पर गुंडा गैंगस्टर की कार्रवाई करके उनको जेल में रखे हुए हैं।
ये थे हमारे साथ एसपी शगुन गौतम जी, जिन्होंने बताया है कि हमने चार्जशीट लगाई गई है और लोगों को जेल भी भेजा गया है। साथ ही पहले की तुलना में अब रामपुर में अपराध भी कम हुए हैं, पुलिस की मुस्तैदी भी बढ़ी है। मेरे सहयोगी के साथ मैं शीतल ठाकुर, रुहेलखंड समाचार, रामपुर।